हेलो दोस्तों मैं हूँ अमित और आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल रेल टॉक में तो आज हम आ चुके हैं कासिपूर जंक्सन रेलवेय स्टेशन पर यहाँ पर 10.7 करोड की लागत से रेलवेय स्टेशन का रीडवलप्मेंट का कार्य हो रहा है तो चलिए चलते हैं आपको दिखाते हैं यहाँ पर कितना कार्य हो चुका है और यह हमारी वीडियो बनने जा रही है तीन महिने बाद तो वीडियो में बने रहें और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब जरूर करें तो फ्रेंड्स यह है कासिपूर जंक्सन रेलवे स्टेशन के बाहर करना जा रहा और अभी हम यहां के पात्वे पे चल ले हैं जो एप्रॉच रोड है जो रेलवे स्टेशन को कनेक्ट करती है और इसके बगल में ही रोड को बाइंड करके बीच में पार्क बनाया गया है और इसका भी कारिया भी चल लाए धिरे-धिरे फुट पार्थ का भी निर्माड किया जा रहा है इस पे और यहां पर बीच में से निकास होगा और एक तरफ से आगवन होगा और यह दूसरी तरफ वाला रस्ता है और यह कासिपूर जंक्सन का फेसलिफ्ट है जो अभी निर्माड अधिन है इसमें क्या कहते हैं छत बनाई जा रही है अभी पीलर्स और पूरी तरीके से त्यार हो गए है और इसका लिं आपने देख रहे हैं यह स्टेशन का टिकट घर है और टिकट काउंटर जहां से आप टिकट ले सकते हैं यहां से अलग अलग दिशाओं में ट्रेने आपको मिल जाएंगी और यह पूरा यहां का द्रिश्य है और आधुनीक सुभिधाओं से लेस होने वाला है कासिपूर जंक्सन रेलवे स्टेशन तो चलिए दोस्तों चलते हैं अंदर और अंदर क्या-क्या कार्ये हुए हैं वो दिखाते हैं और यह इधर के साइड पार्किंग बनेगी गाडियों के खड़े करने के लिए आप देख सकते हैं पुरानी वाली पार्किंग यहीं पर थी मोटर साइकल वाली उसे अभी तोड़ के हटा दिया रगया है फिलाल में अभी कासिपूर जंक्सन इस्टेशन पर कोई भी पार्किंग की सुविधा उपलब्द नहीं है आप देख सकते हैं और यहां पर बजर पोर्च है उसका और यहीं से एंट्रेंस होगी फ्यूचर में अभी तो फिलाल यह निर्माड में है चलना है अभी इसका और यह भी कुछ दिनों में त्यार हो जाएगा बाकी अंदर चलते हैं आपको अंदर का दृष्ट से दिखाते हैं यहां का टिकट काउंटर और अभ से लिंग पुरानी आदी उसको हटा दिया गया है अभी फिलाल में कुछ पता नहीं कि इसके पॉल से लिंग का क्या होगा बाकी प्लेटफॉर्म नंबर एक पर जो कार्ये ग्रे नाइट्स वगरा का चलना आता जो भी कार्ये और आता उस समय वह अभी पूरा हो चुका है और प्लेटफॉर्म नंबर रखव और और आगे लिवट का कार्यी चलना है ऐसा caster क्या दोस्तों यहीं स्विदा उपलाब्र होगी स्टेशन पर और यहाँ पर वास्रूम वगारा नया बना है बाकी प्लैटफॉर्म की उचाई को बढ़ाई गई थी यहाँ पर और आप देख सकते हैं सामने डबलू डीजी 6G लोकोमोटीव खड़ा है इस पर अभी इदर के साइड पुट्टी सेमेंटिंग नहीं करी गई है और दूसी तरफ को पूरा कर चुका हो चुका है पूरा और पूरी परफेक्टली उसको त्यार कर लिया गया है और टाइल्स बगरा लगाया भी गया है ट्रेनिस सिस्टम के लिए भी बढ़िया है यहां पर बनाया गया है अभी खिलाल में यही सब कार्ये हुए हैं और प्लेटफॉर्म नंबर एक पर अभी कार्ये रूख चुके हैं अब बस वही लिफ्ट वाला कार्ये हो रहा था बाकी यहां पर जो हमारा कोच इंडिकेटर रहें वह नए लगाए गये थे और यह एड़र्टाइजमेंट वाले नए लगे हैं यहां पर बाकी प्लेटफॉर्म नंबर दो तीन पर चलते हैं वहां पर क्या कार्ये हुए वह दिखाते हैं यह उपर से फ्लाय ओवर के उपर से दिखा रहे हैं आपको लिफ्ट का कार्य जो अभी तेजगरती में चलता है यहां पर बाकी यहां पर यह डिस्पले बोर्ड नया लगा है जो आप फंक्शनल भी है और प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन पर भी लिफ्ट का कार्ये होगा उसके लिए जो दो और तीन पर सैड था पुराना वाला उसको हटा दिया है फिलाल में आप देख सकते हैं और नीचे खुदाई भी करी गई है कि इसका कार यह शुरू होगा जल्द बयाने का और यह प्लैटफॉर्म नंबर दो और तीन सेट एक्स्टेंशन भी होगा प्लैटफॉर्म नंबर दो और तीन पर वहां भी चलके आपको दिखाते हैं प्लैटफॉर्म नंबर दो और तीन पर और यहां का द्रिस से दिखाते हैं कि क्या क्या कार यह चलता है यहां पर डिस्प्ले बोर्ट वगरा नई लगाए गए हैं कुछ और सेट का कार भी हो रहा है यहां पर अभी केवल गड़े ही खोदे गया है तो चलिए चलते हैं सबसे यह पुराने आले सैड में इसको मिलाया जाएगा बाद में और यह बहुत टाइम हो गया इसको ऐसी छोड़ा गया है खोद कर अभी इसमें कार यह कुछ हुआ नहीं है बाकी यही सब पूरा अपडेट है हां कासीपूर जंक्सन रेलवे स्टेशन का तो फ्रेंड्स म होगा तो हम आपको अगले वीडियो में कासीपूर जंक्षन रेलवे स्टेशन के जरूर दिखाएंगे तो मिलते हैं किसी और दिन नई वीडियो के साथ कर दो कर दो